देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है if cos A plus cos square A is equal to one then find the value of sine square A plus sine to the power four A. तो हमें यहाँ पर cos A plus cos square A इसकी वैल्यू गिवन है कितनी है वन, और हमें sine square A plus sine की पावर फोर ए की वैल्यू को फाइंड करना है। ठीक है, देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ से जो रिलेशन, रिलेशन, जो रिलेशन हमें यहाँ पर दे रखा है इससे हम क्या करेंगे, जो ये CosA है इसकी वैल्यू को निकाल लेंगे। तो CosA की जब वैल्यू निकालोगे तो वन इधर ही था, कॉस स्क्वायर इधर जाकर किस चीज़ का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। अब CosA को तो आप ऐसे ही रखो, one minus cos square A का फॉर्मूला क्या होता है, साइन स्क्वायर ए। तो हमने देखा CosA जो है वो साइन स्क्वायर ए के इक्वल आ चुका है, इसे हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। अब हम यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। तो जब दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं CosA स्क्वायर, और अगर हमने इधर स्क्वायर करा तो हमने यहाँ पर भी साइन स्क्वायर ए के ऊपर भी हमें स्क्वायर लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर जब होल स्क्वायर खोलेंगे इसका तो कॉस स्क्वायर ए आ जाएगा, और यहाँ पर पावर के ऊपर पावर, तो पावर की पावर से multiply sine to the power four A, तो यहाँ पर ये इक्वेशन टू आ जाएगी। ठीक है, अब आपको जो, अ, वैल्यू निकालनी थी वो निकालनी थी sine square A plus sine to the power four A की, तो इसी को लिख लीजिए जिसकी वैल्यू हमें निकालनी है। हमें वैल्यू निकालनी है साइन स्क्वायर ए और plus sine to the power four A की वैल्यू निकालनी है। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं साइन स्क्वायर ए जो है इक्वेशन फर्स्ट में, उसकी जगह हम कॉस स्क्वायर लिख सकते, CosA लिख सकते हैं, और फिर plus sine to the power four A जहाँ लिखा हुआ है वो इक्वेशन टू से sine to the power four किसके इक्वल था, कॉस स्क्वायर ए के इक्वल था। तो जहाँ पर sine to the power four लिखा हुआ है वहाँ पर मैं कॉस स्क्वायर ए लिख सकता हूँ। अब हमें ये मालूम है cos squ-, cos A plus cos square A की वैल्यू हमें यहाँ पर दे रखी थी वन, तो ये कितना आ जाएगा वन। तो इसका मतलब ये जो साइन स्क्वायर ए और plus sine to the power four A है इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी हमारे पास, वन आ जाएगी। ये इसका आंसर।